दोस्तों नमस्कार। आज के इस विशेष एपिसोड में चने के ऊपर एक महत्वपूर्ण खबर निकल के आ रही है, उससे हम साझा करेंगे और बाजार में दालों की क्या खबर, क्या भाव रहे, उसके भी चर्चा करेंगे। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। नमस्कार दोस्तों, मैं colonel Ajay, CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 14 जून सन 2022 मंगलवार। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि चने का निर्यात हो सकता है। सूत्रों की माने तो मुंद्रा बंदरगाह से 10 से 12 हज़ार टन देसी चने का निर्यात किया जाना संभव हो सकता है और ये बांग्लादेश को या फिर किसी और दूसरी कंट्री को प्रस्तावित हो रहा है। दोस्तों साथ साथ खबर निकल के आ रही है कि वर्मा एवं महाराष्ट्र की अरहर साथ दिल्ली में मध्य प्रदेश की मसूर नरम हो रही है, यानी कमज़ोर हो रही है। दाल मिलों के हाजिर मांग कमज़ोर होने के कारण मंगलवार को दिल्ली में नया बाजार में बर्मा एवं महाराष्ट्र की अरहर के साथ मध्य प्रदेश की मसूर के भाव भी कमज़ोर बताए जा रहे हैं। बड़ी बढ़ बढ़ी हुई कीमतों में दालों में थोक थोक के साथ ही खुदरा यानी रिटेल डिमांड भी कमज़ोर बन गई है। यद्यपि डॉलर के मुकाबले रुपया की कमजोरी से अरहर उड़द के आयात महँगे हो गए हैं, जिससे भाव तेज होने चाहिए, लेकिन वो तेज अभी नहीं हो पा रहे हैं। डॉलर के मुकाबले रुपया कमज़ोर होकर अठहत्तर रुपये पच्चीस पैसे के स्तर पर पहुंच गया है, जिससे दालों का आयात महंगा हो गया है। दिल्ली में बर्मा की लेमन अरहर के भाव पच्चीस रुपये कमज़ोर होकर छः हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल रह गए हैं। दिल्ली डिलीवरी में महाराष्ट्र की नांदेड़ लाइन की पुराने एवं नई अरहर के भाव में पच्चीस रुपये की गिरावट दर्ज हुई है और ये छः हज़ार दो सौ पचहत्तर से छः हज़ार तीन सौ पचहत्तर और छः हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल रह गई है। यानी पुरानी लाइन की जो अरहर है वो बासठ छः हज़ार दो सौ पचहत्तर और नई लाइन के छः हज़ार तीन सौ पचहत्तर से छः हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल। चेन्नई में बर्मा की लेमन अरहर के भाव छः हज़ार एक सौ से छः हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल पर स्थिर बने रहे, इस पर कोई व्यापार नहीं होने की समाचार है। दाल मिलों के हाजिर मांग कमज़ोर होने से दिल्ली में मध्य प्रदेश की मसूर के भाव पचास रुपये की गिरावट के साथ सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल रह गए हैं। इसी दौरान कनाडा की मसूर के भाव सात हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल पर स्थिर बने रहे हैं, उसमें कोई परिवर्तन नहीं देखा गया है। दोस्तों चने के ऊपर आपको याद होगा, हमने सबसे पहले आपको विशेष विश्लेषण दिया था जो कि सत्य साबित होता देखा जा रहा है। चने पर विशेष रिपोर्ट याद रखिएगा, तेजी आने के बाद तेजी कहना, मंदी आने के बाद मंदी कहना, मंदी के पचास कारण निकालना, ये विश्लेषण कभी भी व्यापारी या किसानों के लिए फ़ायदेमंद साबित नहीं हो सकता।
Ajayastromoneyguru बयालीस कमोडिटीज़ पर लगातार विश, अपना विश्लेषण देता है, रिसर्च देता है, अपडेट देता है और 10 में से 8 बार 9 बार सही और अग्रिम भविष्यवाणियाँ, अग्रिम विश्लेषण सत्य भी साबित होते हैं। दोस्तों, चने के ऊपर हमारा विशेष विश्लेषण के लिए आप छोटे कारोबारी, छोटे व्यापारियों के लिए उपलब्ध है। आप नंबर स्क्रीन पे दिए गए हैं, मोबाइल नंबर, उनको सेव कीजिए और चना रिपोर्ट लिख के आप हमें भेज दें, हम आवश्यक प्रक्रिया पूरी करेंगे। तो दोस्तों, छोटे किसान एवं छोटे व्यापारियों के लिए एक बहुत मामूली शुल्क के ऊपर चने की विशेष रिपोर्ट है। साथ साथ मसाला यानी जीरा एवं धनिए के ऊपर भी विशेष रिपोर्ट उपलब्ध है मामूली शुल्क पर। साथ साथ गेहूं पर भी रिपोर्ट उपलब्ध है, उसके लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप एग्रोजीन्स में दालें यानी पल्सेज, मसाला, oil सीड्स यानी दलहन, तिलहन, कॉटन यानी कपास, मसाला, इन सभी की जानकारियाँ आप रेगुलर सब्सक्रिप्शन से आप प्राप्त कर सकते हैं एडवांस प्रेडिक्शंस के ज़रिए। दोस्तों, ये सभी जानकारियाँ आपको इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस एवं फाइनेंस फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर आप तक पहुंचाई जाती है। दोस्तों, याद रखिएगा, Ajayastromoneyguru आपको अग्रिम विश्लेषण देता है, आने के बाद तेजी और या मंदी का पोस्टमार्टम बिल्कुल नहीं करता। All the very best, good luck, happy trading.